फटाब, 30 सेगंड में खौड़े से, डाउनलोड कीजिए तक क्या इसके अतने पीतर बढ़ दूंगा, कर ढोक्टर पोस्ट मार्टिम करेगा ना तो भो भी नो किया गर कहीं ना कहीं तो यह गिंची तो इसके खाज जगह छोड़े देते पच्छे ने के लिए ये फिल्मी अभिनेता नहीं बलकि धौलपूर जिले की बाड़ी विधायक गरिराज मलिंगा हैं मलिंगा जी की ये धमकी है डकैत जगन गुजर के लिए वैसे प्रदेश में पुलिस प्रशासन है, सरकार है और सरकार भी विधायक जी की पार्टी की ही अब विधायक जी की इस गुस्चे का कराण जान लिजे धौलपूर जिले में पूर्व डकैत जगन गुजर और बाड़ी विधायक गरिराज सिंग मलिंगा के 20 तनातनी बढ़ती जा रही है जगन गुजर के धंकी भरे दूसरे वायरल वीडियो के बाद विधायक जी देर रात को मुख्यमंत्री असोग गहलोस से मिलने जैपूर पहुंचे जैपूर से धौलपूर लोटने के बाद विधायक जी ने कहा कि पुलिस को कारवाई करने के निर्देश दिये गए हैं पुलिस कारवाई नहीं करती है तो जनता पुलिस के खिलाफ होगी एक पुलिस का उठावाए मेरे घर पे पुलिस पटत कर नहीं डेके लिए कारग तो दरसल इनामी कुख्याद डकैत जगन गुजर के बाड़ी विधानसबाद छेत्र के कांग्रेसी विधाये गिरिराज सिंग मलिंगा के खिलाफ लगातार आपतिजनक वीडियो वारल करने के बाद अब सियासत गर्वाने लगी है मद्रदेश के मुरेना जिले के दिमनी और सुमावली विधानसबाद छेत्र के कांग्रेसी और राजपूर समाच के विधायक गजब सिंग और रविन्र सिंग विडो सा मलिंगा के बाड़ी कजवे के आवाज पर पहुंचे लंबे समय तक चली पंचायत के बाद मद्रदेश के कांग्रेसी विधायकों ने भाजपा के पूर मंत्री एदल सिंग कसाना और धौलपूर के पूर विधायक जस्वन सिंग गुजर को मुकाबले के लिए खुलू चिनोती दी साथ ही डकाय जगन गुजर को भी चुनोती दी मलिंगा के खिलाफ अपतिजनेक वीडियो वारल करने के बाद सियासत गर्माने लगी है कांग्रेस और भाजपा के नेता अब एक दूसरे पर हमलावर हो रहे हैं बीते गुरुवार को मद्रप्रदेश के मुरेना जिले के दो विधायक भी सियासी लड़ाई में सामिल हो गए बाड़ी विधान सभाच छेत्र के पूर विधायक जस्वन सिंग गुजर ने सुक्रुवार को नीजी आवास पर एक प्रस्वारता कर कांग्रेस के वर्तमान विधायक गिरास सिंग मलिंगा पर आरोपो की बहचार की में कभी रामराम नहीं रही जगन से आज तक एक परमान दे तो तुम्हारे बीस परमाने बासकर में आई यह भूडु संग बैठे हैं साफा बांद हुए बैठे हैं को दिन्ना पंचाज में केंटेट खड़ा किया इन्हों ने परिचार इनके सब परिवार ने भाईयों न करना यह कहता है उसका वीडियो आता है कि मेरे से यह तै हुई थी कि बंदूख तेरी लेंगे नहीं नहीं हम जबतनी करने देंगे पुल्स पर तेरे जितने भी केस हैं वो खंभ करा देंगे तो मैरे खिलाब से शिरुकर कर दिया उसका कहना ही यह यह क्या गंभीर मामला नहीं है मुझे आब बताओ यह कितना गंभीर मामला है वही मामले में मद्धप्रदेश की मंत्री एदल सिंग कसाना पर डकैट को सनर्ट्षन देने का आरोप लगाया जा रहा है कसाना ने पलटवार करते हुए कहा कि आरोप निराधार हैं डाकू और बदमासों से उनका कोई संपर्क नहीं है उनकी कॉल डिटेल भी निकलवाई जा सकती है बता दें कि 22 जनवरी 2022 को 15,000 रुपए के नामी कुख्याद डकैट जगन गुजर ने वीडियो वारल कर बाडिक के कॉंग्रिसी विदायक गिराध सिंग मलिंगा के खिलाफ असोबनी एवम आपतिजनक टिपणी की थी गटना के बाद कॉंग्रिसी विदायक गिराध सिंग मलिंगा ने भाजपा के पूर विदायक जस्वन सिंग गुजर और मदबरेश के पूर मंत्री एदल सिंग कसाना पर डकैट जगन गुजर के साथ सांट गाट का वीडियो वारल करने के आरोप लगाय थे मजूदा वक्त में वीडियो वारल होने के बाद कॉंग्रिस और भाजपा में सियासी घमासान सुरू हो चुका है दोनों ही दल के नेता एक दूसरे पर गंभीर आरोप लगाकर कटाक्ष कर रहे हैं राजस्थान तक के लिए धालपूर से उमिश मिश्टा की रिपोर्ट